बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to this video lecture. जो कोर्स हम स्टडी कर रहे हैं वो है हमारे पास वेब इंजीनियरिंग। जो आज हम टॉपिक डिस्कस करेंगे वो है PHP। PHP हमारे पास क्या है, एक लैंग्वेज है जो कि सर्वर साइड लैंग्वेज है, ठीक है। So PHP stands for what? PHP का मतलब है कि हाइपर टेक्स्ट प्री प्रोसेसर। ये widely used open source scripting language है जो कि एग्जीक्यूट होती है ऑन the server. सो आप इसको इजीली फ्रीली डाउनलोड कर सकते हैं और इसको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। PHP क्या है हमारे पास, PHP stands for hyper text pre processor. ये widely used open source scripting language है हमारे पास जो कि एग्जीक्यूट होती है ऑन सर्वर, ठीक है। उसके बाद what is PHP file. हमारे पास PHP file क्या होती है? PHP file के अंदर बेसिकली टेक्स्ट भी होता है, HTML text भी होता है, जावास्क्रिप्ट कोड भी होता है, PHP code भी होता है। जो PHP की जो फाइल है उसकी जो एक्सटेंशन है डॉट PHP है, और जो PHP का कोड है वो एग्जीक्यूट होगा ऑन सर्वर, और जो उसका रिजल्ट होता है वो रिटर्न होता है किसको, ब्राउजर को, as a plain HTML, ठीक है। सो PHP file क्या है बेसिकली, जिसके अंदर कोड होता है, HTML code भी होता है, जावास्क्रिप्ट कोड भी होता है, PHP code भी होता है, उसकी एक्सटेंशन क्या है फाइल की, डॉट PHP। और what PHP can do for us, PHP क्या कर सकती है? PHP generate कर सकती है dynamic page content, PHP create कर सकती है, ओपन कर सकती है, रीड कर सकती है, राइट कर सकती है और क्लोज कर सकती है फाइल्स को ऑन सर्वर, ठीक है। Server side language, not client side. ये सर्वर पे काम करेगी, ठीक है। ये क्रिएट भी करेगी डॉक्यूमेंट्स को, फाइल्स को ओपन भी करेगी, रीड भी करेगी, राइट भी करेगी, क्लोज भी करेगी, ठीक है। सो PHP क्या करेगी हमारे पास, PHP collect करती है डेटा। PHP हमारे पास क्या करती है, can collect data, मतलब फॉर्म से। जब हम कोई फॉर्म सबमिट कर रहे होते हैं, ठीक है, सो उसमें ये बेसिकली क्या कर रही होती है, ये कर रही होती है डेटा को कलेक्ट कर रही होती है आपसे। जब भी हम कोई फॉर्म फिल करते हैं, डेटा सबमिट करते हैं, तो ये सबमिट जो होता है बेसिकली जब डेटाबेस को जा रहा होता है तो बेसिकली PHP की मदद से जा रहा होता है, ठीक है। So PHP can send and receive cookies. PHP हमारे पास क्या कर सकती है, सेंड भी करती है, रिसीव भी करती है। जो कुकीज़ होती है ना हमारे पास ब्राउजर्स की जो भी होती हैं वेबसाइट्स की, ये इनको सेंड एंड रिसीव क्या कौन कर रहा होता है, PHP कर रही होती है। PHP add भी कर सकती है, डिलीट भी कर सकती है, डेटा को मॉडिफाई भी कर सकती है जो आपके डेटाबेस में पड़ा हुआ है, ठीक है। सो PHP can restrict, ये यूजर्स को रिस्ट्रिक्ट भी कर सकती है कि वो किस चीज़ को एक्सेस करें किसको ना करें on some pages of your website, ठीक है। सो PHP data को इनक्रिप्ट भी कर सकती है। ये इसके फीचर्स हैं कि PHP क्या कर सकती है। जब कोई आपसे इंटरव्यू में पूछ लेता है what can PHP do, so these are the lines that you can answer, these are the points you can tell him कि ये ये काम कर सकती है PHP, ठीक है। सो वाई PHP, हमें PHP क्यों यूज़ करनी चाहिए, हम क्यों यूज़ करते हैं? क्योंकि PHP different platforms पे रन होती है, विंडोज़, लाइनक्स, यूनिक्स, मैक, ठीक है। सो PHP compatible है ऑल सर्विस के साथ जितने भी आज तक यूज़ हो रहे हैं, अपैची है, डबल I S है, जो भी है, ठीक है। सो PHP support करती है वाइड रेंज ऑफ डेटाबेसेस, इसलिए लोग इसको मोस्टली यूज़ कर रहे हैं और ईजी टू लर्न है और आसानी से रन हो जाती है ऑन सर्वर साइड, सो इसलिए पीपल इसको यूज़ करते हैं, ठीक है।
PHP को आप कैसे सेट कर सकते हैं ऑन योर पीसी? आपने सिंपल अगर आपका सर्वर सपोर्ट नहीं कर रहा PHP को तो आपने क्या करना है, एक वेब सर्वर इंस्टॉल करना है, उसके बाद PHP इंस्टॉल करनी है, एक डेटाबेस इंस्टॉल करना है जो MySQL भी हो सकता है, कोई और भी हो सकता है, ठीक है। और जो ऑफिशियल PHP वेबसाइट है उससे आप जाके इंस्ट्रक्शन फर्दर पढ़ सकते हैं कि आप इसको कैसे इंस्टॉल करेंगे। जो इसका बेसिक साइंटिक्स है वो क्या होगा हमारे पास, जो PHP, PHP का बेसिक साइंटिक्स है वो स्टार्ट होता है इस टैग से। ये जो आपको नज़र आ रहा है ना, जिस तरह हम यूजर लेस देन और ग्रेटर देन साइन वो यहाँ पे यूज होंगे, और ये क्वेश्चन मार्क यहाँ पे यूज होगा, और आगे हम लिखेंगे PHP। जब हम PHP का कोड स्टार्ट करेंगे तो ये चीज़ हम लिखेंगे, ठीक है, ये चीज़ हम राइट करेंगे। और जब PHP का कोड एंड होगा तो वो इस चीज़ से क्वेश्चन मार्क और ये वाला टैग, मतलब ये वाली सिंबल यूज होगी आपकी, ठीक है। ये इसका बेसिक साइंटेक्स है, मतलब यहाँ पे ये स्टार्ट हुआ, यहाँ पे एंड हुआ, और यहाँ पे इसके दरमियान में PHP का जो भी कोड आप रखेंगे, या एरे यूज़ कर रहे हैं या फॉर्म्स का डेटा ले रहे हैं, सबमिट कर रहे हैं, जो भी कलेक्ट कर रहे हैं, जो भी आप काम कर रहे हैं, वो यहाँ पे उसका कोड आ जाएगा, ठीक है। सो जो इसकी डिफॉल्ट फाइल एक्सटेंशन मैं पहले भी बता चुका हूँ वो क्या है, डॉट PHP है हमारे पास, ठीक है। सो कमेंट्स हम कैसे करते हैं PHP के अंदर? कमेंट्स के लिए जब आप एक लाइन को कमेंट करना चाहें तो आप डबल स्लैश लगा दें तो ये PHP कमेंट लाइन। जब आप मल्टीपल लाइन जब पूरे ब्लॉक को कमेंट करना चाहते हैं सो ये स्लैश लगा के ये स्टार लगा सकते हैं, फिर स्टार एंड देन स्लैश से पूरा ब्लॉक आपका जो कमेंट हो जाएगा जो आपके पास जिसको आप करना चाह रहे थे। अब PHP के वेरिएबल्स क्या होते हैं हमारे पास, ठीक है। PHP के वेरिएबल्स जो होते हैं हमारे पास सिंपल लाइक दूसरे वेरिएबल्स की तरह ही होते हैं। सो वेरिएबल जिस तरह होते हैं, हम, आ, हमने जावास्क्रिप्ट के अंदर भी पढ़ा था, सिंपल वेरिएबल का नेम होता है, लेकिन एक चीज़ यहाँ पे डिफरेंट है, यहाँ पे जो वेरिएबल स्टार्ट होगा वो डॉलर के साइन से स्टार्ट होगा। डॉलर पहले डालेंगे उसके बाद वेरिएबल का नाम डालेंगे, ठीक है। सो यहाँ पे शॉर्ट नेम्स भी हो सकते हैं variable like X and Y, और मोर डिस्क्रिप्टिव नेम भी हो सकते हैं, जिस तरह age, car name, total volume, जिस तरह आपकी मर्जी आप रख सकते हैं। लेकिन इसके कुछ रूल्स हैं, उनको आप फॉलो करना है, उस तरह ही आप जो है वेरिएबल का नाम रख सकते हैं। जिस तरह जो वेरिएबल का नाम जो होता है, रूल है कि स्टार्ट होता है डॉलर साइन से। सो आपने हमेशा जब भी वेरिएबल डिक्लेयर करेंगे तो डॉलर साइन लाजमी लगाना है, उसके बाद आप उसका नाम लिखेंगे, ठीक है। सो जो वेरिएबल का नेम है वो स्टार्ट होता है विद अ लेटर और अंडरस्कोर करेक्टर, या लेटर से स्टार्ट होगा या अंडरस्कोर इस तरह उस करेक्टर से स्टार्ट होगा। Variable name can only contain alpha numeric characters, alpha numeric characters हो सकते हैं और उसके अंदर अंडरस्कोर्स हो सकते हैं, ठीक है। और जो वेरिएबल का नेम होता है शुड नॉट कंटेन स्पेसेस, उसके अंदर स्पेसेस नहीं होनी चाहिए इन PHP। और जो वेरिएबल नेम्स होते हैं वो केस सेंसिटिव है, इसलिए डॉलर वाई और डॉलर वाई ये दो डिफरेंट वेरिएबल्स, क्योंकि यहाँ पे स्मॉल वाई है और यहाँ पे कैपिटल वाई है। सो इन चीज़ों का आपने ध्यान रखना है क्योंकि ये केस सेंसिटिव आ जाते हैं हमारे पास PHP के अंदर जो वेरिएबल्स हैं। उसके बाद हम इसको कैसे क्रिएट या डिक्लेयर कर सकते हैं PHP के वेरिएबल को। इसके PHP has no command for declaring a variable. हम क्या करेंगे, जब क्रिएट करेंगे तो ऑलरेडी डिक्लेयर हो जाएगा। जिस तरह ये हमारे पास dollar text is equal to hello world, जब ये एग्जीक्यूट होगा तो टेक्स्ट के अंदर ये वैल्यू चली जाएगी हेलो वर्ल्ड। इसी तरह जब ये एग्जीक्यूट होगी statement dollar x is equal to five, so इसके अंदर एक्स के अंदर वैल्यू फाइव चली जाएगी, ठीक है।
So note when you assign a text value to a variable, जिस तरह हमने यहाँ पे किया टेक्स्ट वैल्यू वर्ड, सो हमने इसके अराउंड कोट्स देने हैं। जब हम टेक्स्ट वैल्यू लिख रहे होंगे तो उसके अराउंड हमने कोट्स देने हैं, तब जो है उसको पता लगेगा कि हाँ जी ये हमारे पास क्या टेक्स्ट आ रहा है। जो PHP है it is a loosely typed language. इसका क्या मतलब है? इसका ये मतलब है कि जिस तरह हमने ऊपर एग्जाम्पल देखी है ना, अगर हम नोट करें we did not have to tell PHP के which data type the variable is. हमने उसको ये नहीं बताया कि इसका डेटा टाइप क्या है, आया कि ये स्ट्रिंग है, आया कि ये नंबर है, आया कि ये बुलियन है, जो भी है हमने उसको बताया नहीं है, ठीक है। उसने ऑटोमेटिकली खुद पिक कर लेना है। कन्वर्ट्स करता है वेरिएबल को टू करेक्ट डेटा टाइप, उसकी वैल्यू पे डिपेंड करता है कि उसकी वैल्यू क्या है, उस तरह PHP ऑटोमेटिकली उसको कन्वर्ट कर लेगा, ठीक है। सो स्ट्रांगली टाइप लैंग्वेज है, we will have to declare define the type and name of variable before using it. जबकि स्ट्रांगली टाइप प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में हम क्या करते हैं, हमें डिक्लेयर करना पड़ता है टाइप भी, उसका नेम भी वेरिएबल का बिफोर यूजिंग इट, ठीक है। जबकि PHP क्या है हमारे पास लूजली टाइप लैंग्वेज है, इसमें हमें बताने की ज़रूरत नहीं है। अब PHP के वेरिएबल क्या है हमने देखे, उसके बाद वेरिएबल्स का स्कोप क्या है। हमारे पास डिफरेंट वेरिएबल्स आते हैं, जिस तरह लोकल है, ग्लोबल है, स्टैटिक है, पैरामीटर है। हमारे पास फोर डिफरेंट वेरिएबल स्कोप्स आएंगे, ठीक है। सबसे पहले लोकल आ जाता है। लोकल वेरिएबल क्या होता है या लोकल स्कोप क्या होता है? जब हम वेरिएबल को डिक्लेयर करते हैं with in a PHP function, जो हमने PHP के अंदर जो फंक्शन यूज़ किया है उसी के अंदर अगर हम उसको डिक्लेयर कर रहे हैं, ठीक है, और वो उसी के अंदर अंदर एक्सेस कर सकते हैं हम, सो वो क्या होगा हमारे पास, वो लोकल वेरिएबल होगा हमारे पास। जिस तरह ये हमने डिक्लेयर किया इको डॉलर एक्स, ये हमारे पास क्या है, फंक्शन के अंदर हमने इसको डिक्लेयर किया तो हमारे पास क्या है, इसका लोकल स्कोप है। विद इन द फंक्शन ही हम इसको यूज़ कर सकते हैं, बाकी हम इसको कहीं यूज़ नहीं कर सकते, ठीक है। इस तरह जब ग्लोबल स्कोप है, जब इसको हम फंक्शन के बाहर डिक्लेयर करेंगे, मतलब ग्लोबली डिक्लेयर करेंगे, सो ये क्या होगा, ग्लोबल वेरिएबल होगा। जब हम इसको एक्सेस करना चाहेंगे किसी भी पार्ट में, किसी भी जगह PHP के अंदर, ठीक है, तो हम इसे कैसे करेंगे, to access a global variable from within a function. जब हम विद इन अ फंक्शन उसे यूज़ करना चाहते होंगे सो उसके साथ हम ग्लोबल कीवर्ड मस्ट लिखेंगे, अदरवाइज हम उसको वैसे भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। एक्सेप्ट जब हम फंक्शन के साथ यूज़ करेंगे तब हम ग्लोबल लिखेंगे, अदरवाइज हम कहीं भी उसे एक्सेस कर सकते हैं। नीचे अब एग्जांपल में हम देखते हैं, जिस तरह हमने ये डिक्लेयर किया डॉलर एक्स और डॉलर वाई, दो हमारे पास ग्लोबल वेरिएबल आ गए ना दोनों। जब मैंने इन्हें फंक्शन के अंदर यूज़ करना चाहा तो मैंने साथ इनके क्या लिखा, ग्लोबल लिखा, global dollar X global dollar Y, तब मैंने इनको आगे यूज़ करा है। देखिए मैंने एक डॉलर एक्स लिया फाइव, डॉलर वाई लिया टेन, दोनों को वैल्यूज दे दी। अब मैं इनको ऐड करवाना चाह रहा हूँ, तो ऐड करवाने से पहले मैंने क्या करना है, इनके साथ ग्लोबली लिखना है। ग्लोबल लिखूंगा तभी ये वर्क करेगा, अदरवाइज ये वर्क नहीं करेगा, तभी मैं इनको सम करवा सकता हूँ। जब ये दोनों एक्स और वाई आपस में ऐड होंगे तो वाई के अंदर कौन सी वैल्यू स्टोर हो जाएगी, वाई के अंदर वैल्यू आ जाएगी फिफ्टीन। सो इको स्टेटमेंट से हम प्रिंट करवा रहे हैं, जिस तरह हम डॉक्यूमेंट डॉट राइट से जावास्क्रिप्ट के अंदर प्रिंट करवा रहे थे ना, इसी तरह इको से हम यहाँ पे प्रिंट करवा रहे हैं। जिस तरह सी प्लस प्लस के अंदर सी आउट से हम प्रिंट करवाते हैं, इसी तरह हम इको से यहाँ पे प्रिंट करवा रहे हैं।
अब स्टैटिक स्कोप क्या होता है? जब हम चाहते हैं कि हमारा वेरिएबल स्टैटिक हो, चेंज ना हो, जिस तरह जब भी हमारा कोई फंक्शन कंप्लीट होता है, जिसके जितने वेरिएबल होते हैं वो डिलीट हो जाते हैं ना, तो हम चाहते हैं कि वो डिलीट ना हो, तो हम क्या करेंगे, हम उसको स्टैटिक रख देंगे, उसकी वैल्यू आगे फर्दर यूज़ हो सके तो हम उसको स्टैटिक रख रहे हैं, ठीक है। जिस तरह मैंने यहाँ पे नीचे एक एग्जांपल लिखी है, यहाँ पे अगर गौर करें स्टैटिक मैंने लिखा है dollar x is equal to zero. So जब स्टैटिक मैंने इसकी वैल्यू असाइन कर दी जीरो, जब मैंने उसको प्रिंट करवाया तो उसकी वैल्यू जीरो आई, प्रिंट होने के बाद उसके में अंदर इंक्रीमेंट हो रहा है तो उसकी वैल्यू वन हो जाएगी, पहली बार वन, फिर दोबारा टेस्ट फंक्शन कॉल होगा टू, फिर दोबारा फंक्शन कॉल होगा थ्री। सो मतलब इस तरह इंक्रीमेंट होता रहेगा। सो, इस तरह आपको पेपर में मतलब कि एमसीक्यूज़ के अंदर इस तरह भी पूछा जा सकता है, इस तरह का कोड दिया हो तो उसका आउटपुट क्या आ रहा है, तो आपको आउटपुट बताना होगा one two three four five जो भी आ रहा है। So you have to answer this, ठीक है। पैरामीटर स्कोप क्या होता है, मतलब कि पैरामीटर नाम से पता लग रहा है कि जब हम किसी फंक्शन के अंदर कोई पैरामीटर रख रहे होते हैं, जिस तरह मैंने यहाँ पे वेरिएबल को एज ए पैरामीटर पास कर दिया, ठीक है। सो जो पैरामीटर्स हमने डिक्लेयर किए हैं पैरामीटर लिस्ट के अंदर, ये पार्ट ऑफ फंक्शन डिक्लेरेशन होते हैं, ठीक है, जिस तरह यहाँ पे मैंने डिक्लेयर कर दिए। सो जब ये इस तरह हम डिक्लेयर करेंगे कोई वेरिएबल, तो इसका कौन सा स्कोप होगा, इसका स्कोप होगा पैरामीटर स्कोप हो जाएगा, मतलब ये पैरामीटर्स के अंदर आ रहे हैं ना, आर्गूमेंट्स या पैरामीटर्स आप इसे कह सकते हैं। सो जब हम इसको इको करेंगे, प्रिंट करवाएंगे, माई टेस्ट इसकी वैल्यू क्या दे रहे हैं, हम फाइव दे रहे हैं। So obviously I will get five. So PHP echo और प्रिंट स्टेटमेंट्स दोनों एक ही काम करती हैं, दोनों प्रिंट के लिए यूज़ होती हैं, लेकिन मोस्टली प्रिंट यूज़ इको यूज़ होती है क्योंकि ये ज़्यादा फास्टली हमें आउट आउटपुट दे रही होती है, ठीक है। सो आपने इनका डिफरेंस आपको पता होना चाहिए कब हमने इको यूज़ करनी है, कब प्रिंट यूज़ करनी है। इको तब यूज़ होती है क्योंकि ये आउटपुट वन और मोर स्ट्रिंग्स कर सकती है, जबकि प्रिंट क्या करती है, can only output one string, ठीक है, and return always one. So ये इनका डिफरेंस है। इको क्या करती है, एक या एक से ज़्यादा स्ट्रिंग्स को भी आउटपुट देती है, जबकि प्रिंट क्या करती है, ओनली आउटपुट वन स्ट्रिंग, एक स्ट्रिंग आपको आउटपुट में देगी। और इको ज़्यादा फास्टर है एज कंपेयर टू प्रिंट क्योंकि इसमें रिटर्न वैल्यू नहीं होती। जिस तरह अभी ये है echo PHP is fun, echo hello world, this string was made with multiple parameters, ये आपको प्रिंट करके दे रही है। अब PHP के अंदर एरेज आ जाते हैं। एरेज क्या होते हैं बेसिकली, ये एरे हमारे पास एक कंटेनर होता है, एक सिंगल वेरिएबल होता है जिसके अंदर हम मल्टीपल वैल्यू स्टोर करवाते हैं। हमने PHP के अंदर भी पढ़ा। जिस तरह ये है dollar cars is equal to array के कीवर्ड से हम इसको डिक्लेयर करेंगे, उसके अंदर जितनी भी हम वैल्यूज़ दे रहे हैं तो ये हमारे पास स्टोर हो जाएंगी एक ही वेरिएबल के अंदर। इसको बेसिकली हम क्या बोलते हैं, एरे। जब मैं इसको प्रिंट करवाना चाहूँगा, मैंने लिखा I like dollar car zero, तो ये क्या है, इसकी इंडेक्स है। इंडेक्स जीरो पे क्या है, वॉल्वो है, इंडेक्स वन पे क्या है, बी एम डब्ल्यू है, और इंडेक्स टू पे क्या है मेरे पास, टोयोटा है, ठीक है। तो जब ये आउटपुट मुझे क्या देगा, जब ये एग्जीक्यूट है, ये आउटपुट मुझे ये देगा I like Volvo, B M W and Toyota, ठीक है।
अब कैसे एरे क्रिएट करेंगे हम PHP में? सिंपल हमने क्या करना है, एरे का फंक्शन यूज़ करना है। जब मैंने एक वेरिएबल लिया dollar cars is equal to array keyword ले लिया, उसके अंदर वैल्यू डिक्लेयर कर दी। तीन तरह से हम एरेज डिक्लेयर कर सकते हैं, इंडेक्स एरे भी हो सकते हैं, एसोसिएटिव एरे भी हो सकते हैं और मल्टी डायमेंशनल एरे भी हो सकते हैं। इंडेक्स एरे जिस तरह हमने पीछे पढ़ा था zero one two three, index zero, index one, index two, index three, वो क्या होता है, नंबरिक इंडेक्स होती है। और जो एसोसिएटिव एरेज होते हैं उसमें हमारे पास नेम्ड कीज होती हैं, आगे हम देखेंगे। और जो मल्टी डायमेंशनल एरेज होते हैं वो एक के अंदर मजीद आगे डिफरेंट और एरेज हम हमने यूज़ किए होते हैं, ठीक है। सो आगे हम इनको देखते हैं फर्दर। अब इंडेक्स एरे क्या है, देखें there are two ways to create index arrays. कैसे हम कर सकते हैं इनको create? Index can be assigned automatically भी हो सकती है, index always start at zero हमें पता है, हमने ये जावास्क्रिप्ट के अंदर देखा है, ठीक है। सो जब हमने इसको डिक्लेयर किया वो वो B M W Toyota, so index zero पे कौन सा आएगा, ये आएगा, इंडेक्स वन पे क्या आएगा, ये आएगा, इंडेक्स टू पे क्या आएगा, टोयोटा आ जाएगा, ठीक है। सो हम इस तरह हम इसको मैनुअली भी असाइन कर सकते हैं, dollar cars index zero is equal to this, dollar cars index one is equal to this two, इस तरह हम इसको असाइन कर सकते हैं। जो एसोसिएटिव एरेज होते हैं उसके अंदर कीज़ होती हैं हमारे पास, ठीक है, नेम्ड कीज़ होती हैं जिनको हम असाइन करते हैं। जिस तरह दो तरीके हैं इसको देने के, क्रिएट करने के एसोसिएटिव। जिस तरह यहाँ पे मैंने एरे लिया एक, ठीक है, उसका नाम रख दिया वेरिएबल एज, ठीक है, पीटर, उसको मैंने ये वाला सिंबल इक्वल और ये वाला सिंबल यूज़ करके मैंने उसको थर्टी फाइव और इस तरह इक्वल हमने उनको वैल्यूज असाइन कर दिया। दूसरा तरीका इसको क्या है, एक तरीका तो ये है इजीली आप इस तरीके से कर सकते हैं। दूसरा तरीका ये है कि अगर आप इनको वैल्यूज असाइन या आप क्रिएट करना चाहते हो, ठीक है, कैसे कर सकते हैं। पीटर, मैंने पीटर क्योंकि मैंने इसका की मैंने पीटर रखी है इक्वल टू थर्टी फाइव, इसकी बैन रखी है इक्वल टू थर्टी सेवन, इसकी जॉय रखी है इसकी फोर्टी थ्री। सो हमने इनकी डिफरेंट कीज़ रखी हुई हैं, ठीक है, नेम्ड कीज़ रखी हुई हैं जो हमने उनको असाइन किए हैं, फिर हम उनको वैल्यूज़ दे सकते हैं, ठीक है। इस तरह आप इनको ईजिली कर सकते हैं। एसोसिएटिव एरेज में हमने कीज़ यूज़ करनी है, नेम कीज़, मतलब zero one two three numeric values नहीं, नंबरिक इंडेक्स नहीं कर रहे हैं हम यहाँ पे, हम कोई भी अपनी मर्जी से कीज़ रख के उनको यूज़ करके उनको वैल्यूज़ आगे दे सकते हैं एरे में, जिस तरह यहाँ पे आगे हुआ हुआ है। अब ये हमें आउटपुट क्या देगा, ठीक है, echo Peter is age Peter, तो पीटर यहाँ पे क्या है थर्टी फाइव, यहाँ पे लिखेगा Peter is thirty five years old, ठीक है, सिंपली हमें आउटपुट देगा। मल्टी डायमेंशनल एरेज क्या होते हैं, एक एरेज के अंदर मतलब फर्दर एरेज होते हैं, वैल्यूज होती हैं, ठीक है, which in turn can hold other arrays as well. हम क्या करते हैं, क्रिएट टू और थ्री डायमेंशनल एरेज हम क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। टू डायमेंशनल एरे में क्या होता है, जिस तरह हमने मैंने एक वेरिएबल लिया cars equal to array मैंने ले लिया, अब इसके अंदर और फर्दर एरेज मैंने ले लिए हैं, array this this array this this array this this, मतलब एक एरे तो बाहर है, ठीक है, उसके अंदर हमने फर्दर एरेज यूज़ कर लिए, तो ये क्या है टू डायमेंशनल एरे हमारे पास आ गया है। फॉर ईच लूप क्या होता है, फॉर ईच लूप हमारे पास यूज़ होता है इन एरेज, ये एरेज पे सिर्फ काम करता है, ठीक है, for and is use to loop through each key या वैल्यू पेयर इन एन एरे, ठीक है। अगर आप uh, इसको मज़ीद स्टडी करना चाहते हैं तो आप इसको यूट्यूब पे जाके सर्च करें, आपको बेटर अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी फॉर ईच लूप किस लिए यूज़ होता है, ठीक है। ये आपने ये बात याद रखनी है, ये सिर्फ एरेज पे ही काम करते हैं, ठीक है, क्योंकि हमने कहा था ना इसके ऊपर इनके अंदर की वैल्यूज़ नेम कीज़ यूज़ होती हैं, तो उसके लिए ये हम इसको यूज़ करेंगे, ठीक है।
अब PHP फंक्शंस क्या होते हैं हमारे पास, जिस तरह नॉर्मली दूसरी लैंग्वेजेस के अंदर फंक्शंस होते हैं, ठीक है, इसी तरह PHP के अंदर भी फंक्शन होते हैं, यूज़र डिफाइंड भी फंक्शंस होते हैं और पहले से भी ऑलरेडी रेडीमेड फंक्शंस भी होते हैं, ठीक है। सो जो बिल्ट इन PHP फंक्शन होते हैं उनको हम क्रिएट कर सकते हैं, we can create our own, अपने भी क्रिएट कर सकते हैं, उनको भी जो ऑलरेडी बिल्ट इन है उनको भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। फंक्शन बेसिकली क्या होता है, ब्लॉक ऑफ स्टेटमेंट्स होती हैं that can be use repeatedly in a program, ठीक है। जैसा कि हमने जावास्क्रिप्ट के अंदर पढ़ा था, जब हम मतलब एक ही काम हम बार बार करवाना चाह रहे हैं तो उसको हम फंक्शन में पुट करके वो काम दोबारा हम करवा सकते हैं, ठीक है। So function will not execute immediately when a page loads. जब हम फंक्शन कैसे एग्जीक्यूट होगा, जब हम उसको कॉल करेंगे तभी एग्जीक्यूट होगा, अदरवाइज इट विल नॉट, सही है। हम क्या करते हैं, यूजर डिफाइंड फंक्शन कैसे क्रिएट करते हैं, इसके साइंटिक्स क्या है, जिस तरह फंक्शन कीवर्ड होगा, उसके बाद फंक्शन का नाम रखेंगे, उसके बाद आर्गूमेंट्स होंगे, उसके नीचे अंदर उसके कोड होगा। लेट्स से कि फंक्शन है, मैंने उसका नाम रख दिया फंक्शन नेम ऐड, ठीक है, आर्गूमेंट वन और आर्गूमेंट टू, दो वैल्यूज पास कर दिया, एक्स वन और X two dollar X one, दो वेरिएबल, नीचे यहाँ के दोनों को जाके सम कर दिया, ठीक है। सो उनको इक्वल करवा के प्रिंट आउट करवा दिया, ठीक है। अब गेट और पोस्ट हमारे पास क्या है, गेट और पोस्ट हमारे पास दो मेथड्स हैं। किस चीज़ के लिए मेथड्स हैं? गेट हमारे पास किस लिए यूज़ होता है, यूज़ होता है कलेक्ट करता है values in a form with method get. जिस तरह हमने एच टी एम एल के अंदर भी इस चीज़ को देखा था गेट और पोस्ट को। सो गेट और पोस्ट को यूज़ करने का फ़ायदा क्या था, मैंने पहले भी बताया था, अभी यहाँ पे भी बता देता हूँ। जब हम इन्फॉर्मेशन सेंड करते हैं ना from a form with the get method, वो विजिबल होती है हर बंदे को, ठीक है, वो डिस्प्ले हो रही है in browser's address bar and has limits on the amount of information to send, और उसकी लिमिट होती है। जिस तरह लेट्स से कि ये कोड है PHP का फॉर्म, ये form action is equal to welcome dot P H P method dot is equal to get, मतलब कि क्या इस पेज को मतलब कि welcome dot PHP उसको देना है, मेथड क्या है, गेट है, गेट की मदद से हम उसको सेंड कर रहे हैं, ठीक है। डेटा नेम यहाँ पे इनपुट टाइप नेम आ जाएगा, एज आ जाएगी, यहाँ पे सबमिट। जब हम सबमिट पे क्लिक करेंगे तो ये जो डेटा है ये भी विजिबल होगा, ठीक है। डेटा विजिबल कैसे विजिबल होगा कि हम देखते हैं। लेट्स से कि जब मैंने इसको सबमिट किया तो ये यू आर जा रहा है डब्ल्यू डब्ल्यू, लेट्स से कि अगर ये था तो अगर इसको submit W W dot W three school dot com welcome dot P H P first name is equal to this है, age is equal to this है, सो मतलब पूरा डेटा विजिबल है। सो जब मतलब कि ये चीज़ सिक्योर नहीं है यूज़ करना, मतलब गेट को यूज़ करना सिक्योर नहीं है हमारे लिए। सो हमें चाहिए कि हम इसको इग्नोर करें और हम किसको यूज़ करें, हम पोस्ट को यूज़ करें। So welcome dot P H P file can now use the get value variable to collect form data as follows. हम इस तरह से भी इसको करवा सकते हैं। कैसे करेंगे, वेलकम और PHP का कोड स्टार्ट किया, echo dollar get underscore get और फर्स्ट नेम, इस तरह हम इसको करवा सकते हैं। इस तरह हम एज भी उससे गेट करवा सकते हैं। और जो पोस्ट वेरिएबल है ऑब्वियसली हम जब इसे हम चाहेंगे कोई ना देख पाए तो इसको यूज़ करेंगे, ठीक है।
इसमें क्या होगा, डेटा इनविजिबल होगा तो उधर इसकी कोई लिमिट भी नहीं है, ठीक है। However, there is an 8 MB maximum size for the post method by default, can be changed by setting. आप इसको चेंज भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये था हमारे पास पोस्ट वेरिएबल और गेट वेरिएबल। सो ये आज का जो लेक्चर था बेसिकली इसमें मैंने आपको ओवरव्यू दिया है कि PHP हमारे पास क्या है, इसके वेरिएबल्स का साइंटिक्स क्या होता है, ठीक है, एरेज आप इसमें कैसे यूज़ कर सकते हैं, फंक्शंस का साइंटिक्स क्या होगा। सो हमने बेसिक बेसिक चीज़ें देखी हैं, PHP की फंक्शनैलिटीज़ क्या हैं, क्यों यूज़ करनी चाहिए, ठीक है, और इसका सम हमने इस कमेंट कैसे करते हैं, मतलब बेसिक ओवरव्यू हमने इसका लिया है। So that's all from today's video. I hope आपको समझ आई होगी। सो, मैंने जो आपको प्रोजेक्ट असाइन किया है लाजमी करें, वो 25 नंबर का है, ठीक है। जैसे भी आपको समझ आती है, जो आपको समझ आ रहा है, जैसे आपको समझ आ रही है उसको लाजमी करें, ठीक है। So that's all from today's video. खुदा हाफिज़।